Hello my dear friends, hi, मैं सैयद साद आप सबको वेलकम करता हूं on my YouTube channel Rosh Study. तो हम डिस्कस कर रहे हैं क्लास नाइन्थ की फिजिक्स का थर्ड चैप्टर जिसका नाम है Gravitation. सो नाउ इस lecture में हम डिस्कस करने वाले हैं floatation के बारे में कि floatation क्या होता है, यानी कि तैरना क्या होता है, और law of floatation क्या होता है, यानी कि यानी कि कोई भी जहाज़, चाहे वो टाइटैनिक जैसा कोई भी जहाज़ हो या कोई भी और दूसरा शिप हो, वो पानी में किस लॉ की बेसिस पर फ्लोट करता है, किस लॉ की बेसिस पर पानी पे वो तैरता है। हम यहाँ पर इस lecture में इसके बारे में एक डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। सो, ये lecture आपके क्लास नाइन्थ के एग्जाम्स के साथ साथ एएमयू और जामिया मिल्लिया के इलेवेंथ और डिप्लोमा इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर ये lecture आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें to our YouTube channel. But हमेशा की तरह lecture स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन। आपका सवाल है कि प्रिंसिपल ऑफ floatation ये किसने दिया था। इसके लिए आपके ऑप्शंस हैं A sir Isaac Newton, B Archimedes, C Aristotle या फिर D Galileo Galilei. Comment section आपका है, इसका राइट आंसर वहां पर लिखो। हमेशा की तरह इसका सही आंसर मैं आपको बताऊंगा इस lecture के लास्ट में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना topic. So stay with us because there is a lot to know, a lot to discuss. Let's start by talking about floatation. Then floatation किसी भी फ्लूइड या किसी भी लिक्विड की वो टेंडेंसी होती है जिसकी वजह से कोई भी ऑब्जेक्ट, जिसकी वजह से कोई भी ऑब्जेक्ट फ्लूइड पर या लिक्विड पर उसके लेवल के ऊपर तैरता रहता है। तो ये जो तैरने का प्रोसेस है इसे हम बोलते हैं floatation. जैसे कि कोई भी बोट या कोई भी शिप, जैसा कि आप यहाँ अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, जब वो तैरता है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं floatation. और जो floatation का उल्टा प्रोसेस होता है वो होता है सिंकिंग। सिंकिंग हम कहते हैं डूबने को, जैसे कि टाइटैनिक डूबा था। तो बेसिकली सिंकिंग में, तो बेसिकली सिंकिंग में कोई भी ऑब्जेक्ट पानी के सरफेस के नीचे चला जाता है, जैसे कि टाइटैनिक, जैसे कि टाइटैनिक सी के सरफेस से, सी लेवल से 3825 मीटर्स नीचे सेटल डाउन है। और ये किस वजह से हुआ था? ये हुआ था टाइटैनिक के आइसबर्ग के टकरा जाने की वजह से, जिसकी वजह से उसमें पानी भर गया और वो लिक्विड के लेवल के नीचे बैठता चला गया, उसमें नीचे जाता चला गया और वो बहुत नीचे डीप में तकरीबन चार किलोमीटर नीचे एटलांटिक ओशन में आज भी उसके रिमेन्स हमें मिलते हैं, जिसको के अभी जिसको के अभी 2023 में ही बहुत ज़्यादा फेमस इसको दोबारा से होने का मौका मिला, क्योंकि कुछ लोग सबमरीन में बैठकर उसे देखने गए थे और वो सबमरीन वहीं पर क्रैश हो गया और वो सारे लोग उसमें मारे गए। और वैसे टाइटैनिक के ऊपर 1997 में जेम्स कैमरून ने एक टाइटैनिक नामी फिल्म बनाई थी जो कि बहुत फेमस हुई थी और हिस्ट्री में इससे ज़्यादा ऑस्कर किसी मूवी ने नहीं जीते हैं। तो ये तो खैर मैं आपको एक ऐसे ही फैक्ट के तौर पर बता रहा था। तो समझ गए कि floatation क्या है और सिंकिंग क्या है। अच्छा, ये जो आप अपने स्क्रीन पर पीछे तस्वीर देख रहे हैं ये वही टाइटैनिक जहाज़ है। अच्छा, नाउ अब नेक्स्ट टॉपिक जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो है law of floatation, यानी कि floatation का प्रिंसिपल क्या है, उसका लॉ क्या है। तो देखो, जब हम law of floatation की बात करते हैं तो ये बेसिकली वो लॉ है जिसकी बेसिस पर कोई भी बॉडी, कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी बोट, कोई भी शिप किसी भी लिक्विड के ऊपर या पानी के ऊपर वो हमें तैरती हुई दिखाई देती है। तो कोई भी ऑब्जेक्ट कब फ्लोट करता है तो वो बेसिकली जब ही फ्लोट कर पाता है जब वो अपने वेट के बराबर फ्लूइड या लिक्विड को डिस्प्लेस कर देता है। यही है law of floatation. इसके बारे में और डिटेल में जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नेक्स्ट lecture में हम इसको और डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। So this is the end of the lecture. Now अब हम मूव करते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। और आपका सवाल था कि प्रिंसिपल ऑफ floatation सबसे पहले किसने दिया था। इसके लिए आपके ऑप्शंस थे A Sir Isaac Newton, B Archimedes, C Aristotle या फिर डी गैलीलियो गैलीली। सो इसका राइट आंसर है बी आर्किमिडीज। इसके बारे में और डिटेल में जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ in the next lecture. So ये lecture अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें to our YouTube channel. Now I am Syed Saad signing off. Okay, bye.